धन्यवाद सभापती जी सबसे पहले तो अंतराष्ट्य महिला दिवस के इस मौके पर मैं अपनी और से विश्व के इस सभी महिलाओं को हार्दिक बधाई और शुबका मनाये देती हूँ उसके साथ ही मैं इस सदन के सभी लोगों के प्रती आभार विक्ट करती हूँ कि इस विशे पर सदन चल गया और केवल चला नहीं हमारे साथी पुरुश सांसदों ने केवल हमारी बात सुनी नहीं बलकि हमारे स्वर में स्वर मिलाकर हमारा साथ दिया और सभापती जी इससे आपका मानसिक तनाव कम हुआ इसलिए आपकी तरफ से भी आपकी तरफ से भी मैं यहां बैठे अपने सभी सांसी सांसेदों के पती आभार प्रकट कर दिया सभापती जी अंतराश्टी महिला दिवस का दिन हमें एक ऐसा मौका देता है जब हमें महिलाओं द्वारा अरजित की गई उपलब्धियों की सराहना करनी चाहिए और जो कमिया हैं उन्हें पूरा करने का संकल्प लेना चाहिए जहां तक महिला आरख्षंड बिल का सवाल है मैं शुरू से इस बिल की समर्थक रही हूँ और आज भी पूर्जोर धंग से समर्थक हूँ लेकिन आज मैं यहां खड़े होकर कुछ उन उपलब्धियों का भी बेखान करना चाहूंगी जो आरख्षंड के बिना भी महिलाओं ने प्राप्त की है क्योंकि विदेख्ष मंत्री के नाते मुझे जब दूसरे देशों में जाने का मौका मिलता है तो जिंडर इंपावर्मेंट एक आम विशे है जिस पर चर्चा होती ही है उस समय में माथा उंचा करके कहती हूँ कि भारत एक ऐसा देश है जहां महिला राष्ट्रपती बनी जहां महिला प्रधान मंत्री बनी जहां दो-दो महिलाएं स्पीकर बनी जहां अनेक प्रदेशों की मुक्ष मंत्री महिलाएं बनी जहां अनेक राष्ट्रिये दलों की अध्धक्षाए महिला बनी उसे के साथ साथ मुझे वो उपलब्दियां भी याद आती है जहां महिलाओं ने एक अधिकार का खेत्र पुरुशों का तोड़ा है एक समय था पुलिस, आमी, एफोस, कमर्शल पालेट जिसकी बात तिर्की कर रहे थे यह सब पुरुशों के एक अधिकार के खेत्र थे आज महिलाओं आमी में कॉमबेट ड्यूटी कर रहे हैं एफोस के जहाँ जुडा रहे हैं अंतरिक्ष में जा रहे हैं क्रित्रम फुट से, आर्टिफिशल पैर से एवरिस्ट को फते कर रही है और अभी अभी इस 26 जनवरी को आपने देखा जो बाइक्स के करतब होते थे वो पुरुशों का एक अधिकार था लेकिन इस बाइश सफ की 161 जाबाज महिलाओं ने वो करतब भी राजपत्स पर दिखा करके वो एक अधिकार भी तोड़ दिया लेकिन मैं ये मानती हूँ कि एक तरफ ये उपलबजियों का अंकड़ा हमारा माथा उंचा करता है वहीं दूसरी और महिलाओं के साथ हो रहा अन्याए और उसमें से उपजी हुई उनकी पीड़ा मैं और विमन दोनों की बात करती हूँ जब मैं हम कहती हूँ तो मैं पूरे समाज की बात करती हूँ जब मैं हम कहती हूँ तो मैं केंदर सरकार और राज्य सरकारों की बात करती है तो आज का दिन ये संकल्प लेने का दिन है कि केंद्र सरकार सभी राज्य सरकारें सभी सांसद सभी विधायक और समाज का हर वर्ग जिस मानसिक्ता की बात मेरे भाई कर रहे थे उस मानसिक्ता को तोड़ने में लगेंगे और महिलाओं के साथ जिस तरह का अन्याय हो रहा है और जिस तरह की पीडा हो रही है उसको हम कता ही सहन नहीं करेंगे ये एक मुवमेंट बनना चाहिए ये एक आंदोलन बनना चाहिए ये केवल एक सरकारी कारिक्रम बन करके नहीं रह जाना चाहिए और उस जन आंदोलन की य अंतरराश्ट्री महिला दिवस वास्तों में हम सार्थक रूप से मना पाएंगे बहुत-बहुत धन्यवाद दिए अच्छा है सुष्मा जी स्री विज्ट